हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों काफ़ी दिनों के बाद मैं कोई अपकमिंग वाली वीडियो बना रहा हूं। मैं अपकमिंग वीडियो बनाना छोड़ दिया हूं दोस्तों, वो वीडियो अब मैं नहीं बनाता हूं क्योंकि आप लोगों को पसंद नहीं आती है। लेकिन जब डिमांड आती है किसी बाइक की वीडियो की, नहीं भाई इस चीज़ की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही है, समीर भाई एक बार इसकी वीडियो बना दो, तो ही मैं अपकमिंग वाली वीडियो बनाऊँगा। ठीक दोस्तों, बहुत ज़्यादा डिमांड थी R one five V five को लेकर कि समीर भाई एक बार R one five V five की वीडियो बनाकर लाओ कि ये बाइक कब तक आ रही है, क्या प्राइस रहेगा, क्या चेंजेस कंपनी इसमें करने वाली, सबसे इंपॉर्टेंट ये सारी चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा डिमांड थी। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं R one five V five के बारे में कि दोस्तों कंपनी इसमें क्या कुछ नया लेकर आने वाली है और दोस्तों इस बाइक में आपको क्या क्या अपडेट देखने को मिलेगा। सो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर दोस्तों आप लोग इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए सबसे पहले दोस्तों बात कर लेंगे इस बाइक के चेंजेस के बारे में, कंपनी इसमें क्या क्या चेंजेस करने वाली है। देखिए भाई इसमें वैसे तो बहुत सारे चेंजेस होने वाले हैं, बट आपको मैं इंपॉर्टेंट चेंजेस के बारे में बताऊंगा। सबसे पहला इस बाइक का लुक एंड डिजाइन। अब देखो आप लोग अच्छी तरीके से जानते हो yamaha एक ऐसा ब्रांड है जो कि खासकर R one five series version one से वर्जन फोर उठा लीजिए, कंपनी ने हर बार इस बाइक में कुछ ना कुछ चेंजेस लेकर आया है। मतलब डिजाइन वाइज कंपनी ने डिजाइन में हमेशा कुछ ना कुछ इसमें जो है चेंजेस लेकर आता ही है कंपनी, मतलब yamaha. तो दोस्तों इस बार जो है इसका डिजाइन किससे इंस्पायर्ड होगा ये दोस्तों कंफर्म हो चुका है आर वन एम। आपने जो thousand C C R one M देखी होगी, नहीं देखी तो आप सर्च करके देखिए। जो आर वन एम का जो फ्रंट लुक है वो फ्रंट लुक आपको इस बार R one five V five में देखने को मिलेगा। ये सबसे पहला अपडेट कंपनी इस बाइक में करने वाली है जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है और ये अपडेट भाई इस बाइक में कंपनी को करना भी चाहिए। तो ये पहला अपडेट आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। दोस्तों नंबर टू का जो अपडेट होने वाला है वो होने वाला है इसके स्पीडोमीटर में। देखिए अभी इस बाइक में आपको जो स्पीडोमीटर देखने को मिलता है वो आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलता है। हालांकि हमारे पास टी एफ टी का ऑप्शन है, लेकिन टी एफ टी के लिए आप लोगों को क्या लेना पड़ेगा, उसके लिए दोस्तों आपको R one five M series लेनी पड़ेगी। लेकिन इस बार जो वर्जन फाइव रहेगी आर वन फाइव वर्जन फाइव ही, इन सभी में आपको जो है टी एफ टी डिस्प्ले देखने को मिलेगा। तो ये भी एक नया और बहुत अच्छा जो अपडेट है कंपनी इस बाइक में करने वाली है। दोस्तों जो नेक्स्ट अपडेट होगा इस बाइक में वो होने वाला होगा दोस्तों इस बाइक के ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन में। आपको बता दूं दोस्तों कंपनी इस बाइक के जो ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन है उसमें भी काम करने वाली है। जी हाँ, इस बाइक में आपको नया ग्राफिक एंड जो नया कलर ऑप्शन है वो भी आपको देखने को मिलेगा। अब जाहिर सी बात है भाई कंपनी इतने सारे अपडेट करेगी तो ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन में तो काम करेगी ही करेगी। तो नया ग्राफिक एंड जो नया कलर ऑप्शन है दोस्तों वो भी कंपनी इसमें ऑफर करने वाली है। वो भी एक नया अपडेट आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है।
बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के टेल लाइट में। देखिए आप देखेंगे कि वर्जन थ्री एंड वर्जन फोर में कंपनी ने टेल लाइट में ना कोई भी चेंजेस नहीं किया, लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों इस बार जो है कंपनी जो है टेल लाइट में चेंज करने वाली है। जी हाँ, टेल लाइट में आपको नया चेंज देखने को मिलेगा और टेल लाइट का जो लुक एंड डिज़ाइन है वो कंपनी जो है थोड़ा नया देने की कोशिश करेगी। तो ये भी एक नया अपडेट दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है, जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है और ये अपडेट कंपनी को भाई इस बाइक में करना भी चाहिए। तो ये अपडेट आपको इस बाइक में मिलेगा। दोस्तों बात कर लें इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के इंडिकेटर्स में। आपको बता दूं कंपनी इस बाइक का जो इंडिकेटर है उसमें भी काम करेगी। अभी आपको बाइक पर जो इंडिकेटर देखने को मिलता है दोस्तों आपको बल्ब देखने को मिलता है। अगर आर वन फाइव वर्जन फोर आप लेंगे तो उसमें आपको बल्ब वाले इंडिकेटर देखने को मिलेंगे। बट आपको मैं क्लियर कर दूं, कंपनी दोस्तों यहाँ पे अपडेट करके जो है इसमें चेंज करेगी और चेंज करके इसमें जो है एलईडी इंडिकेटर आपको ऑफर करने वाली है। तो ये भी एक जो नया अपडेट है वो आपको दोस्तों इस बाइक में देखने को मिलेगा, जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है। उसके बाद दोस्तों इस बाइक में जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के ब्रेकिंग में। आपको बता दूं कंपनी इस बाइक के ब्रेकिंग सिस्टम में काम करेगी। देखिए अभी भी इसकी ब्रेकिंग में डुअल चैनल एबीएस है, टू एटी टू एम एम की, टू एटी एम एम की प्लेट है, टू एटी टू एम एम है। अभी भी इसकी ब्रेकिंग बुरी नहीं आती, कंपनी ने इसमें अभी भी जो है काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग दी हुई है। लेकिन दोस्तों आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा कि कंपनी अब इसके ब्रेकिंग में और थोड़ा काम करने वाली है और कंपनी चेंजेस करके जो है ब्रेकिंग में भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट जो है इस बाइक में लेकर आने वाली है। तो ये भी जो नया अपडेट है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा, जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है और ये भी एक अपडेट जो है कंपनी को इसमें करना चाहिए। तो ये भी एक नया अपडेट दोस्तों हमें इसमें देखने को मिलने वाला है। बाकी दोस्तों मैं बात कर लूँ इस बाइक के भैया Launch date के बारे में, प्राइस के बारे में, तो देखिए भाई कंपनी अगर अपडेट ला रही है तो जाहिर सी बात है थोड़ा ना थोड़ा इसका जो है प्राइस बढ़ाएगी। आप प्राइस मान के चलिए इसका मिनिमम जो प्राइस बढ़ने वाला है वो बढ़ने वाला है मेरे हिसाब से भाई आपको बता रहा हूँ फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का कंपनी इसका प्राइस बढ़ेगी बढ़ाएगी। और अगर बात करूँ Launch date के बारे में तो ये इस साल दीपावली मंथ तक हमें R one five V five Indian market में देखने को मिल सकती है। और दोस्तों ये बाइक जो है बहुत जल्द आएगी और जाहिर सी बात है जब वी फाइव आएगी तो वी फोर का खेल खत्म हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं थोड़ा सा वेट कर सकता हूँ, वी फाइव का वेट कर सकता हूँ, तो थोड़ा आप वेट करके देखिए दिवाली तक नहीं आती तो फिर आपके पास वी फोर का ऑप्शन तो है ही, बट आप थोड़ा सा वेट करके देख सकते हैं। बाकी दोस्तों कौन कौन इस बाइक का वेट कर रहा है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।